जय हिंद प्यारे साथियों, रोजगार विद अजय यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ railway group D की Salary स्लिप के बारे में, और वो भी 2023 के अकॉर्डिंग कि January 2023 में railway group D की Salary स्लिप में क्या परिवर्तन आने वाले हैं। 2023 में railway group D के कर्मचारियों को कितनी Salary मिलेगी, कौन-कौन से इनको अलाउंसेज मिलेंगे, कौन-कौन से इनके डिडक्शन होंगे, बिल्कुल ओवरऑल फुल डिटेल से आपको मैं समझाने का पूरा पूरा प्रयास करूंगा यहाँ पर। मेरे प्यारे साथियों, ये मैं वीडियो फिलहाल की जो Salary स्लिप है उसके बेस पर भी बना सकता था, लेकिन उसका सबसे बड़ा रीज़न है डीए, क्योंकि डीए हर छः महीने के बाद बदलता रहता है। हमारे पास फ़िलहाल की दिसंबर महीने की या नवंबर महीने की कोई Salary स्लिप अवेलेबल नहीं थी, इसलिए हमने जो पुरानी Salary स्लिप थी उन्हीं के बेस पर डाटा उठाए हैं, सारे के सारे अपडेट अलाउंसेज हैं और उनके बेस पर मैं यहाँ पर बिल्कुल ऑथेंटिक और ओरिजिनल तरीके से Salary के बारे में बताने वाला हूँ। Salary को लेकर सारे के सारे डाउट क्लियर करने वाला हूँ और एक सबसे स्पेशली बात, रेलवे में कितने अलाउंस मिलते हैं उन सभी के बारे में मैं यहाँ पर आपको बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले हम बात करते हैं railway group D के बारे में। देखो, railway group D pay level first होता है, सेवन्थ पे कमीशन के अकॉर्डिंग Salary मिलती है, ग्रेड पे 1800 होता है, पे स्केल 5200 से लेकर 20200 होता है। ये चार बहुत महत्वपूर्ण बातें थी जिनके बारे में आपको पता होना बहुत जरूरी है। अब हम बात करते हैं Salary स्लिप के बारे में। सबसे पहले हम बात करते हैं बेसिक पे के बारे में। देखो प्यारे साथियों, railway group D में जो बेसिक पे होता है ना, वो होता है अट्ठारह हजार रुपये। यदि आप railway group D में लगोगे तो आपको किसी भी हाल में अट्ठारह हजार से कम Salary कभी भी नहीं मिलेगी। आपकी स्टार्टिंग मिनिमम विदाउट अलाउंस के Salary रहने वाली है अट्ठारह हजार रुपये। अब उसके बाद में हम बात करते हैं डीए के बारे में। डीएनएस अलाउंस जो फिलहाल में अड़तीस परसेंट है, ठीक है। कुछ समय पहले रेलवे छत्तीस पॉइंट कुछ परसेंट डीए दे रहा था, छत्तीस पॉइंट दो परसेंट डीए दे रहा था, लेकिन अब उसको वो बढ़ाकर अड़तीस परसेंट कर दिया। अब जो रेलवे के कर्मचारी हैं उनको सेंट्रल गवर्नमेंट के अकॉर्डिंग डीए मिल रहा है फिलहाल में अड़तीस परसेंट है। जो बेसिक पे का निकलता है, बेसिक पे अट्ठारह हज़ार है, इसका अड़तीस परसेंट डीए मिलेगा आपको छः हज़ार आठ सौ चालीस रुपये। अब उसके बाद में बात करें एचआरए के बारे में, हाउस रेंट अलाउंस के बारे में। देखो, यदि हम सेंट्रल गवर्नमेंट की बात करें तो सेंट्रल गवर्नमेंट में जो एचआरए है वो नौ परसेंट, अट्ठारह परसेंट और सत्ताईस परसेंट के अकॉर्डिंग मिलता है, ठीक है। सेंट्रल गवर्नमेंट ने एचआरए के मामले में पूरे भारत को तीन कैटेगरी में डिवाइड कर दिया, एक्स, वाई और जेड। नौ परसेंट बिल्कुल गांव में यदि आप ड्यूटी करते हो तो आपको नौ परसेंट एचआरए मिलेगा। मेट्रोपोलिस सिटी जैसे मुंबई, दिल्ली, कोलकाता, बेंगलोर में काम करते हो सत्ताईस परसेंट एचआरए मिलेगा। किसी बड़ी सिटी में काम करते हो अट्ठारह परसेंट एचआरए मिलेगा। लेकिन रेलवे आपको आठ परसेंट, सोलह परसेंट और चौबीस percent D H R A देती है। यदि आप गाँव में काम करते हो आपको आठ परसेंट एच आर ए मिलेगा। यदि आप किसी मेट्रो सिटी में काम करते हो, जैसे दिल्ली में, मुंबई में, कोलकाता में काम करते हो, बेंगलोर में काम करते हो, आपको चौबीस परसेंट एच आर ए मिलेगा। और यदि आप किसी बड़ी सिटी में काम करते हो तो आपको सोलह परसेंट एच आर ए मिलेगा। और ये जो एच आर ए है वो भी बेसिक पे का ही होता है। तो यदि हम चौबीस परसेंट निकालें अट्ठारह हज़ार का, तो निकल कर आता है चार हज़ार तीन सौ बीस रुपये आपको एच आर ए मिलेगा। उसके बाद में हम ट्रांसपोर्ट अलाउंस की बात करें तो ट्रांसपोर्ट अलाउंस बिल्कुल फिक्स है, ग्यारह सौ अस्सी रुपये मिलेगा आपको स्टार्टिंग में। D A on trans T A, मतलब टी ए पर डी ए मिलेगा आपको। तो डी ए कितना है, अड़तीस परसेंट है। टी ए कितना है, ग्यारह सौ अस्सी है। तो ग्यारह सौ अस्सी का यदि हम अड़तीस परसेंट निकालते हैं तो निकल कर आता है चार सौ अड़तालीस रुपये। ये आपको डी ए ऑन टी ए मिलेगा। इसके अलावा आपको बहुत सारे ढेर सारे अलाउंसेस मिलेंगे, वो डिपेंड करता है कि आप किस जॉब में हैं, ठीक है। आप लाइनमैन का काम कर रहे हो या किस तरीके का काम कर रहे हो, उसके अकॉर्डिंग आपको और भी एक्स्ट्रा अलाउंसेस मिलेंगे, जिनके बारे में मैं बात करने वाला हूँ इसी वीडियो में आगे। रेलवे में बहुत सारे अलाउंस मिलते हैं, सबसे ज़्यादा अलाउंस मिलते हैं रेलवे में, तो सारे के सारे अलाउंस के बारे में भी यहाँ पर मैं बात करने वाला हूँ। तो इस तरीके से आपकी एक ग्रोस सैलरी तैयार होती है। Basic pay, D A, H R A, T A, D A on T A, ये तो फिक्स है, आपको मिलेगा ही। इसके अलावा कुछ आपको एक्स्ट्रा अलाउंस मिलेंगे जो आपकी ड्यूटी पर डिपेंड करता है और आपके काम पर डिपेंड करता है। तो इस तरीके से आपकी ग्रोस सैलरी तैयार होती है तीस हज़ार सात सौ अट्ठासी रुपये, जो आपकी मिनिमम ग्रोस सैलरी होगी। अब उसके बाद में आपका डिडक्शन होता है। सबसे पहले आपका एनपीएस कटेगा। एनपीएस क्या होता है, जिस दिन आप ज्वाइनिंग लोगे उस दिन गवर्नमेंट के द्वारा आपका एक एनपीएस अकाउंट बनाया जाएगा। आपका बेसिक पे और आपका डीए दोनों का दस परसेंट काट कर और आपके इस एनपीएस अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा। और जितना अमाउंट आपका कटेगा उतना ही अमाउंट गवर्नमेंट अपनी तरफ से आपके इस अकाउंट में ट्रांसफ़र कर देगी। तो इस तरीके से हर महीने के महीने आपके एनपीएस अकाउंट में बीस परसेंट अमाउंट जमा होगा, जबकि आपका दस परसेंट ही कटेगा। जस्ट डबल आपका अमाउंट यहाँ पर जमा होगा। तो इस तरीके से इस एनपीएस की वजह से आपकी सैलरी बनती है एक सौ दस percent. C G E G I S के अकॉर्डिंग आपके पैंसठ रुपये कटेंगे। इस तरीके से टोटल डिडक्शन होगा आपका पच्चीस सौ उनचास रुपये का। यहाँ तक की सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी। अब आपकी नेट सैलरी तैयार करते हैं। ये आपकी ग्रोस सैलरी है, उसमें से आप अपना जो डिडक्शन है उसको लेस कर दो तो आपकी नेट सैलरी बनेगी अट्ठाईस हज़ार दो सौ उनचालीस रुपये। और यदि मैं आपकी वार्षिक सैलरी के बारे में बात करूँ, पूरे साल की सैलरी कितनी मिलेगी, तीन लाख अड़तीस हज़ार आठ सौ अड़सठ रुपये आपको पहले साल में टोटल अमाउंट मिलेगा। तो आपको बहुत ज़्यादा मोटिवेशन आया होगा कि यार लगभग अट्ठाईस हज़ार रुपये सैलरी पहले महीने में मिलने वाली है। स्टेट गवर्नमेंट की बहुत सारी वैकेंसी की तुलना में तो बहुत अच्छी खासी सैलरी है। इंक्रीजमेंट दो तरीके से होगा, हर साल तीन परसेंट आपका बेसिक पे बढ़ेगा, साथ ही साथ सेंट्रल गवर्नमेंट के अकॉर्डिंग आपका डीए बढ़ेगा। ऑलमोस्ट डीए साल में दो बार बढ़ता है। यदि मैं एवरेज निकाल कर चलूँ तो डीए आपका पूरे साल में चार से पाँच परसेंट तक बढ़ जाता है। बाकी गवर्नमेंट पर डिपेंड करता है कि वो कितना डीए बढ़ाती है। उसके बाद में हम बात करते हैं अलाउंसेस के बारे में। इसके ऊपर मैं एक स्पेशल वीडियो बनाऊंगा कि रेलवे में कितने अलाउंस मिलते हैं। देखो, summary allowance, special running staff allowance, special train controller allowance, risk and hardship allowance, और इसके अलावा breakdown allowance, national holiday allowance, flag station allowance, PCO allowance, special LG gate allowance, coal pilot allowance, TA DA for railway official, over time allowance, convention allowance. देखो कितने सारे अलाउंस मिल रहे हैं आपको। रेलवे आपको सबसे ज़्यादा अलाउंस देती है, टोटल इकतालीस प्रकार के अलाउंस। ये इकतालीस प्रकार के जो अलाउंस हैं ये डिपेंड करता है कि आप किस टाइप की नौकरी कर रहे हो और आप कैसा काम कर रहे हो। ज़्यादा टाइम करोगे आपको ओवर टाइम अलाउंस मिल जाएगा, ठीक है। हार्ड सिक, यदि आप किसी बहुत ही कठिनाई वाले क्षेत्र में काम कर रहे हो तो आपको हार्ड रिस्क एरिया अलाउंस मिल जाएगा। तो इस तरीके से रेलवे आपको बहुत सारे अलाउंसेस देती है। तो वीडियो आपको बहुत अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ एक बार वीडियो को लाइक करो, अपने दोस्तों के साथ शेयर करो और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करो। बहुत बहुत धन्यवाद आपको देखने के लिए। Thanks bye मेरे प्यारे साथियों।